कि बेहाल खानी लेकर हाजिर हूँ मैं संतोष कंगवार। बेहार के कई जिलों में नदियों का जल इस्तर घटने के बाद भी लोगों को राहत मिलती नहीं दिख रही है। बाल के बाद कटाओं से लोग देश्वत में हैं, हालात का अंदाजा इसी बाद से लगा सकते हैं कि लोग अपने हाथों से अपना आश्याना उजाल रहे हैं। कोसी समेथ कई नदियों का पानी भले ही घट रहा हो, लेकिन बिहार के लोगों की परिशानी कम नहीं हो रही। आज भी न जाने कितनी ही बेहाल कहानियां तस्वीरों में तैर रही हैं। अब सुपॉल से आई तबाही की इन तस्वीरों को देखी। जिस जगे पर भरा पूरा गाउं हुआ करता था, आज बहां नदी की धार भे रही है। लोगों के घर पानी में पत्ते की तरह बह गए हैं। बच गया है तो बस घरों की निशानी और बेहसाब परिशानी। अब मजबूरन लोग बांद पर शरण लेने को मजबूर हैं। लेकिन बेहाल करती बाल की ये तस्वीरे सुपॉल तक ही सीमित नहीं हैं। अब इनको देखी। ये है किशन गंज के कोल भिट्टा गाउं के निरुलहक। बड़ी हसरत के साथ पक्का मकान बनाया था। सोचकर की परिवार के साथ सुपून की जिन्दगी जिएंगे। लेकिन आज अपने ही हाथों से अपने आश्याने को जालने को मजबूर हैं। नहीं तो उपनाई न भागलपूर के मसाणू गाउं का एक परिवार तो किशन गंज के निरुलहक से भी बदनसीब निकला। इस गाउं की विमला देवी की मौत प्रेन से कटकर हुई थी। घरवाले अंतिम संसकार करने गए तो नदी की धार घर को बहा ले गई। अब घरवालों के कुछ समझ नहीं आ रहा हालात पर रोएं या फिर अपनी किस्मत पर। बाड की विभीशका का अंदाजा इसी बात से लगा सकते हैं कि अरणिया शहर में परमान नदी का पानी घुश चुका है। साथ में बाड के पानी में डूब चुका है भगवान का मंदिर कहा जाने वाली नानू में घुसकर स्कूल जाना पड़ रहा है। अब एक तस्वीर मोतिहारी की भी देख लीजिये। नेपाल से आने वाली धतुआ नदी का पानी भेलाही में सडक के उपर से बै रहा है। जिससे दो सो गाउं का संपर्क तूड गया। यही नहीं पानी की स्धार ने मासूम शि जाका कोई स्थाई समाधान निकल पाता। ब्यूर रिपोर्ट न्यूज एट्री तो पानी घट रहा है लेकिन परेशानी बिलकुल कम नहीं हो रही है। किश्वन गंश की तस्वीर आपको हमने दिखाई कनकई रतुआ नदी के जलिस्तर में कमी आ रही है लेकिन बाल का ज ह ngद act टेजिक है कि जो पानी का बाहव बहुत तेजी से हो रहा है। कोल बिट्रक गाउं में डर्शनों मकान नदी में समाद चूके हैं यह उस्तिति है किशन गंशी चाहां पर बाल का पानी तो घट रहा है लेकिन जो पानी का बहलब है वह बहुत तेज रही है परमान नदी खत्रे के निशान के उपर से बह रही है शहरी इलाकों में भी पानी पहुँच चुका है सीता मडी, शिभर चार जगह पर तटबंद तूट चुके हैं और ऐसे में इस्तिती और भयाभे होती चली जा रही है विलसंड और रुनी सैदपूर बाड की चपेट में आ चुके हैं मुख और सड़क पर बाड का पानी लगातार बह रहा है और तेज बहाओ के साथ बह रहा है ऐसे में लोगों की जो परिशानिया है वो लगातार बढ़ती जा रही है प्रशासन से लगातार मदद की गुहार लगाई जा रही लेकिन प्रशासन भी अपने हिसाब से मदद करने के लिए मैदान पर उतर चुका है मदद पहुचाई जा रही मोतिहारी से जो ख़बर आई है वो भी कुछ अच्छी ख़बर नहीं है खुथा रधी का पानी गाउं मे घुष चुका है और ऐसे में लोग परिशान है मदद की गुहार लगा रहे है प्रशासन की और टक टकी लगा कर देख रहे है कोई उन्हें इस बाड़ से बचा ले इस उम्मीद में लोग जिंदा है सुपौल की अगर बात करें उनको नुकसान हो चुका है फसले धान की फसल खास कर वो पूरी तरह से पानी में जलमगन हो चुकी है लोग घरों से बिस्थापित ओ रहे हैं अपने आश्याने को खुद से तोल रहे हैं और इधर से उधर जाने को मजबूर है, उचे स्थानों पर जाने को मजबूर है, घर छोड़ने को मजबूर है मुझफरपुर की अगर बात करें, तो वहां भी इस्तिती जुदा नहीं है वागमती नदी खत्रे के निशान के उपर बैर रही है और आई और कट्रा के दर्शनों गाउं पानी में डूब चुके हैं और लोग परिशान नजर आ रहे हैं, त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहे हैं मदद की गोहार लगा रहे हैं पूनिया की इस्तिती भी कुछ ऐसी ही है पूनिया में महानन्दा, कनकई और कोसी तीन नदियां बहती हैं और तीनों ही की तीनों नदियां उफान पर है इस्टेट हाईवे 99 का टायवर्चन तूट चुका है और ऐसे में लोग परिशान हो रहे हैं पानी जो है वो घरों में घुस रहा है, गाओं में घुस रहा है त्राहिमाम त्राहिमाम यहां भी सुनाई दे रहा है गोपाल गंश की अगर बात करें तो मंगलपुर पुल के पास गाइड बांध जो था वो ध्वस्त हो चुका इसने लोगों की परिशानी बढ़ा दी है रामपुर टेंग राही गाओं के पास में जो पानी था वो तबाही मचा रहा है डेल हजार से अधिक घर पानी में डूब चुके हैं और लोग यहां भी मदद की गोहर लगा रहे हैं NDRF, HDRF की टीमें लगातार मदद पहुचा रही है दरवंगा की अगर बात करें तो दरवंगा में भी इस्तिती कुछ ऐसी ही है किरतपुर में कोशी का बांध तूट चुका है और कोशी का जो बांध है उसके तूटने से घर और मकान पानी में समा चुके हैं लोग यहां भी मदद की गौहार लगा रहे हैं और प्रशासन से उम्मीद कर रहे हैं कि उन तक मदद जल्द से जल्द पहुचाई जा सके पूर्वी चंपारन के सुगाली प्रखंड में सिक रहना नदी के दवाव के कारण उत्री सुगाव पंचायत के डोंगी गाउं में रिंग बांध तूट गया पानी के दवाव के कारण लगपक 30 फिट रिंग बांध तूटने से पानी का फैला तेजी से निश्टले इलाकों की तरफ हो रहा है पानी के फैलने से हजारों हेक्टियर की फसल को नुकसान होने कानमान है वहीं सैकलो घरों के लोग जो सैकलो घर है उससे लोग इधर से उधर जाने को मचबूर हो रहे हैं यानि पलाइन करने को मश्बूर हो रहे हैं, इसलिक बांध को तूटने से परिशानी उनकी बढ़ गई. अब दर्वंगा से बड़ी खबर आ रही है, जहां किरतपुर में कोसी बांध का पश्मी तडवंद तूट गया है, जिससे इलाके में अफरा तफ्री का महौल पैदा हो गया है, कई घरों का और दुकानों को बाढ़ के पानी ने निगल लिया है, जानकारी के मताबिक करीब 500 मीटर से ज्यादा दूरी में बांध तूटा है, और बांध के सामने पढ़ने वाले एक सडख के पुल का भी बड़ का कहर अब दिखने लगा है, हम आपको दिखा रहे हैं, जीरो, ग्राउंड जीरो से आप देखिए, यह जो इलाका है, किरतपूर पढखंड का भुबोल गाउं है, और भुबोल गाउं में जो कटा हुआ है, कोसी नदी, एक तरह से कहें, तो अपनी धारा को बदल लिया है जो नदी है, वो नदी कटाव करते हुए पस्सिम की ओर बहने लगा है, और यह विक्राल रूप है, और आप सामने देख सकते हैं, कि जो पूल आपको दिख रहा होगा, उस पर भी लगातार पानी का प्रेसर है, ऐसे में पूल भी बहुत देर तक इस प्रेसर को नहीं जेल पाएगा, यहां कुछ लोग हम जान लेते हैं, बबाई कोन सा जगा है, क्या इस्तिती है, यहां पर बान टूटे के बहुत गरबर शितिती है, बहुत गाहां से लेकर घंगेपूर तक है, पानी तो बहुत है, वहां बेगर है सब आदमी को कोई सरकारी आदमी ने कोई का मुवी नहीं मौका मिला, सब को दाना, पानी, सब को घरे मरा गिया, किस निकाल नहीं पाया, इतना तेज बान टूटा, सब को घरे घरे का एक पानी भर गिया इस्तिती भयाबा है, और आप देख सकते हैं कि हमारे पीछे जो गाउं दिख रहा है, पूरी तरह से पानी से घिरा हुआ है, परसासन को वहां पहुंचना चाहिए, और वहां फसे हुए लोगों को निकालना चाहिए, और उन्हें जो जरुवत है, उसकी फरपाई होनी चा है, जिसमें दुरघटना की आशंका बढ़ गई है, आलमगंश के गाए घाट से लेकर माल सलामी के दमराही घाट तक कई जगाहों पर बाल का पानी चड़ गया है, घाटों की इस्तिती खतरनाक हो जाने के बाप्चूद, बच्चे गंगा में इसनान करते नजर आ रहे हैं आशल कंग दूदू से लग्टार एं, तिन दी से बर रहा है पानी, लगभागे दोफीट हाईट बर गहा है, हम दोगे हाले इस सीरी को भोजा कि एक हैं लोग परसों से पानी बरना चालों हो जाए लोगे ज़ना है दोचार दिकारी और नुम्हेंबर पर दिकारी से फील से कम जगम लुचारों को फोड़ किया दे दिया जिसे बच्चा लोग देखें जगम देखेंगे बहुत बजमासी कर रहा है। पादनमंत्री विजय चौधरी का बड़ा बयान सामने आया विजय चौधरी ने कहा कि पानी इतना आया है कि पिछला सारा रिकॉर्ड टूड गया कोशी और गंडक ने पिछला सारा रिकॉर्ड तोड दिया इस साल के अनुवब के आधार पर तटवंद और कैसे मजबूत हो नेशनल शिल्ट मैनेश्मेंट की मांग बिहार से की गई थी केंद्र सरकार इस पर काम कर रही है बिहार में सुझाब मांगा गया है उम्मीद है कि केंद्र सरकार से हमें मदद मिलीगी लोगोंने मांग एकर रखा रहे हैं और केद्र सरकार में भी उसको समेदन शिल्टा से देखा रहे हैं अब हम उसमें और ज्यादा उसको पुखते हैं इस साल के अनुभव को भी उसमें सामील करेगे कि इस साल के अनुभव के अधार पर भी हम अपने तटमंधों को और मजबूत ऐसे बनाएं क्योंगी अब जन्स्राव बढ़ा है लगातार हम लोगोंने मांगती है कि एक नैश्रल सिल्ट मैनिजमेंट पॉलिस रहे हैं पनी चाहिए राख लेक गास प्रबंदर निती जिस में भी केंद्र सरकार काम कर रही है और बहार में आई बाड़ पर उप मुखमंत्री विजय सिनहा ने कहा कि सरकार सजक है पददकारी को जगह जगह तैनात कर दिया क्या है सरकार आपदा पीड़तों के लिए लगतार काम कर रही है और जानमाल का नुकसान नहीं होने दिया उन्होंने दाबा किया केंद्र और राज्य सरकार मिलकर लोगों को राहत पहुचा रही है साथी बार के स्थाई समधान के लिए भी प्यास जारी है और बहार में बार की भीश्वर तबाही के बीच एंडी आरेफ और एश्टी आरेफ की टीम सुदूर इलाकों में पहुच गई है बड़ी संख्या में लोगों को सुरक्षित ट्रेकानों पर पहुचाये जा रहा है बाल पीडितों के अलाबा उनके पश्वों और सामानों को भी एश्डी आरेफ की टीम लोगों की मदद से सुरक्षित इस्थानों पर पहुंचाने में जोटी है एश्टी आरेफ की टीम के साथ नियूजेट्रीन की टीम भी सुदूर गाउं में पहुंची मुझफरपूर में राहत और वचाव कारे का जाजा लिया समवादाता चंजा कुमार ने कि विसका की वज़े से एक बार फिर से मुझफरपूर और सीतामरी के लोग तबाह हो गये हैं यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं मुझफरपूर के और आई प्रखंड के और देखें यह सीमा है और मुझफरपूर में किस कदर पानी जो है वो पहुंचा है यहाँ पर और लोगों को तबाह किया है इसका अंदाजा आप तस्वीरों को देखकर बखो भी समझ सकते हैं और लोग जो है वो लगातार रिस्क्यू कर निकाले गए हैं और ऐसे में अब SDRF की टीम हो या NDRF की टीम हो आपको अगर आपके लिए आपके घर तक पहुंची है तो आप लोगों का भी यह responsibility है आप लोगों के भी जिमेवारी बनते कि आप corporate करें सायोग दें तो कि आपक के साथ संजे कुमार, News 18, मुझफर पूर एक तरफ विहार का एक बड़ा इलाका बाड़ से बेहाल है दूसरी और बाड़ पर जम कर सियासत शुरू हो गई है आरजवेडी नेता रोड़ी आश्वारे ने राज्य सरकार पर सवाल किया तो एंडिये नेताओं ने पूछ लिया कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदब कहां है एक तरफ बिहार के लोग बार से बेहाल है और तूसरी और तेजस्वी आदब दुबई में सेर सपाटा क और पूरी भारत सरकार, राजसरकार जगी भी है बिहार में उपनाई ड़ियों का पानी अब भटने लगा है लेकिन राजनेती की शाल तेज होती जा रही है विधानसबा चुनाओं के बाद पहली बार सिंगापूर से लोटी लालू प्रसाद के लिए की बेटी रोणी अचार्य ने बाढ़ पर सरकार से सवाल क्या पूछा बिहार की सियासत लह गए ये कभी सिंगापूर से कभी पटना से इनके भाई कहा है नेता परतिपक्ष कहा है बताएं अरे जीमेबारी निभाव सोने के चम्मस लेकर जन्म लेने वाले लोग एक के बाद एक कई एंडीय नेताओं ने आर्जेडी पर ताबर तोड हमले किये और सवाल पूछा कि तेजस्वी आदव कहा हैं तेजस्वी आदव लापता हो जाते हैं जैसे अभी विदेश सेर सपाटा करने चले गए हैं बाड की धार में तेज हुई सियासी पादी में जन सुराज के प्रशान किशोर ने हाथ धोने की कोशिश की बाड पर तेज हुई सियासत के बीच बिहार के डिप्टियो सीम समराज चौधरी ने केंद्रिय जल्द शक्ति मंत्री से मुलाकात की और पत्र लिखकर इस समस्या के थाई समाधान के लिए कोशी शित्र में बड़ा बराज बनाने की मांग की समराज चौधरी ने इस दौरान आरजोडी अधिक्ष लालू परसाद पर निशाना साधा और उनकी बेटी रोणी अचार्य को तब और अब में फर्क का आईना दिखाया एक जवाना वो था जब लालू जी सत्ता चोड रहेते तो दो लाग कुसक पानी छोड़ा गया था अज तो छे लाग से अधिक कुसक पानी छोड़े गये और पूरी भारत सरकार रासरकार जगी भी है फिलाल विहार का बड़ा इलाका बाड से बिहाल है नेता लोग नेता गिरी करने में लगे हैं नीज एटिन के लिए दिली से अमितेशो सिंग और पटना से धर्मंद्र कुमार के साथ ब्योरो रिपोर्ट और किशन गंज जिले में कनकई रतुआ नदी के जलिस्तर में कमी हुई है इससे बाड का पानी तो घट रहा है लिकिन कटाओ काफी तेजी से हो रहा है तेज कटाओ की बज़े से बाहदुर गंज प्रकंड के लौचा पंचायत के कोल भिटा गाउं में दर्शनों कच्छे पक्के मकान नदी में समा गए अभी पक्के मकानों के लोग अपने हातों से तोड रहे हैं साथी घर के सामान को सुरक्षित निकालने में जुटे हैं लोगों का आरोप है कि चुनाव के समय निता वोट लेने के लिए दौड पड़ते हैं लेकिन आपदा की घड़ी में कोई उन्हें देखने वाला नहीं है यह तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं बाहदुर गंच की यह तस्वीरे जहां लोग अपने घर को खुद से तोड रहे हैं बज़े कि जैसे ही बाल का पानी उनके घर के नजदीख आया और यह खत्रा मड़ाने लगा कि उनका घर इस नदी में बह सकता है ऐसे में लोग अपने घर को तोड़ने को मजबूर हैं जिस आश्याने को अपने हातों से इन लोगों ने सजाया था अब उस पर ही हतोड़ा चला रहे हैं तो इस पुलिटिन में फिलालत नहीं आप देखते रहे हैं न्यूस 13 बिहार जार कर